तो india में हुआ Volkswagen polo discontinue. क्या Volkswagen polo रीलॉन्च hogi india में? मिडिल क्लास फैमिली से होना तो आपका भी एक ड्रीम होगा कि खुद के पैसे से गाड़ी लेके मम्मी पापा को गिफ्ट करे या उनको उसमें बिठाए खुद driving करके। तो मेरा भी ऐसा ही एक ड्रीम था कि एक दिन polo खरीदेंगे, उसमें पापा मम्मी को बिठाएंगे। पर हाँ, मेरा ड्रीम सक्सेसफुल ना होने का दूसरी वजह यह है कि polo discontinue हो गई। और पहली वजह तो यह है कि मैंने अभी तक कमाई नहीं किया है जिससे मैं गाड़ी खरीद के उनको बिठाऊँ वहाँ पे।
ਹੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
Yeah, that's
ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਆਉਂਦਾ।
ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ।
तो चलिए शुरू करते हैं।
चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी टट्टी गू भरे सवालों से। तो हमारा पहला सवाल यह था कि Volkswagen polo india में डिसकंटिन्यू क्यों हुआ। तो उससे पहले हम लोग इसकी हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे, क्योंकि हिस्ट्री के बिना आप सोशल स्टडीज़ में पास घंटा नहीं हो सकते, I mean घंटा भी नहीं हो सकते, क्योंकि हिस्ट्री का ही तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट क्वेश्चन आता है, है ना भाई? अब फटक रहे हो क्या? फटक रहे हैं? अच्छा हाँ, तो चलिए Volkswagen polo की हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। तो polo का फर्स्ट जनरेशन 1975 में लॉन्च हुआ था, जो कि एक्चुअली में ओडी 50 का रीबेज वर्जन है। इस गाड़ी की इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें तीन डोर्स है, दो दरवाजे और एक डिक्की। दुनिया भर में ये गाड़ी इतना ज़्यादा बिका कि polo नाम को पॉपुलर कर दिया। फिर 1981 में सेकेंड जनरेशन आया, जिसके साथ polo में भी ज़्यादा फारो वाले जीटी वेरिएंट की भी शुरुआत हुई। और फिर आता है साल 1994, जब polo के बिल्कुल न्यू थर्ड जनरेशन को लॉन्च किया, जिसके पुराने ओडी से कुछ भी लेना देना नहीं था। थर्ड डोर के बदले फिफ्थ डोर वर्जन आया। साल 2002 में polo अपनी फोर्थ जनरेशन में आ गई। Volkswagen की ज़बरदस्त कार गोल्फ की झलक इसमें देखने को मिली। फिर polo ने रैली रेसिंग में भी हिस्सा लेना शुरू कर दिया, जिसमें इसने बहुत सारा नाम कमाया। मतलब नाम के साथ थोड़ा सा पैसा भी, समझ रहे हो, समझ रहे हो। फाइनली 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 2009 में फिफ्थ जनरेशन आई और यही polo तीन साल बाद india में लॉन्च हुई और india में ही Volkswagen की सबसे सक्सेसफुल कार रही। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि polo ही भारत में Volkswagen की टिकने की वजह है, नहीं तो ये कब का टाटा गुड बाय कर देती
टाटा गुड बाय गया।
फोर्ड की तरह। फिर 2017 में polo का सिक्स जनरेशन भी आ गया, जो पूरी दुनिया भर में बिक रहा है, सिर्फ भारत में नहीं। अरे हमने ऐसा क्या कर दिया भाई, हमारे यहाँ पे जो बिक नहीं रहे हो।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
पर हमारे india में वही फिफ्थ जनरेशन वाले polo को ही थोड़ा सा चेंज करके india में सेल की जाती थी। जैसे हमारे इंडियन टिकटॉकर्स मैंगो को जूस में मिला के आल बाल करते रहते हैं, I mean Maggi को जूस में मिला के, समझ रहे हो।
कुछ छोटा सा चेंज करने के बावजूद भी india में polo बिक रही थी। बट फैक्ट ये थी कि अब वो पॉइंट आ गई थी जब polo की एज दिखने लगी और कंपटीशन लगातार बढ़ने की वजह से polo का सेल्स कम होना शुरू कर दिया। और घबराने की बात क्या है, वर्टिस तो polo ही है सिक्स जनरेशन वाली जो india में बेच रही है सीडन में, है ना। पर हाँ, polo तो polo ही थी। और ये बात पता चली है कि polo फिर 2023 में india में रीलॉन्च होने वाली है। कब पता नहीं, जनवरी में भी हो सकता है या फिर दिसंबर तक भी खींच सकता है Volkswagen वाले। पर हाँ, अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जाना।